6 अप्रैल से होगा शनि का नक्षत्र परिवर्तन। शतभिषा नक्षत्र से पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में शनि रखेंगे कदम। 12 राशियों पर इसका कैसा पड़ेगा असर? शनि देंगे खुशखबरी या फिर देंगे कर्मों का फल? मिलेगा न्याय या बढ़ेंगी मुसीबतें? जानिए ज्योतिषाचार्य राकेश चतुर्वेदी से सिर्फ NMF News पर।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Sapna Danu. स्वागत है आपका हमारे चैनल NMF News पर। मेरे साथ मौजूद हैं जाने माने ज्योतिषाचार्य राकेश चतुर्वेदी जी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे चैनल।
नमस्कार सपना जी, हर हर महादेव शिव शंभु। आप सभी दर्शकों को सादर वंदन, सादर नमस्कार।
आज की यह वीडियो है कन्या राशि वालों के लिए। ग्रहों की राशि परिवर्तन के बारे में तो आपने सुना ही होगा, लेकिन आज हम इस वीडियो में बात करेंगे शनि देव के नक्षत्र परिवर्तन के बारे में। और 6 अप्रैल से शनिदेव एक बार फिर से नक्षत्र परिवर्तन कर रहे हैं और ऐसे में हम देखते हैं कि जब जब शनिदेव नक्षत्र परिवर्तन करते हैं तब तब जिंदगी में अच्छे बुरे परिणाम जो है देखने को मिलते हैं। आज हम आपके स्वास्थ्य से लेके आपके पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ और न्यायिक दृष्टि से शनि के नक्षत्र परिवर्तन के वजह से उस पर क्या असर पड़ेगा सब कुछ बताएंगे। अंत में एक अचूक उपाय भी आपको बताएंगे, लेकिन उसके लिए आपको हमारे वीडियो के अंत तक हमारे साथ जुड़ना होगा। सबसे पहले तो आचार्य जी हमारे दर्शकों को ये बता दीजिए कि ये शनि देव का जो नक्षत्र परिवर्तन है वो क्या है?
जी सपना जी, बहुत उत्तम प्रश्न है, क्योंकि जिसके बारे में हम जानना चाहते हैं उसका बेसिक तो ज्ञान होना ही चाहिए।
जी। जी। जी।
तो शनिदेव जैसे शनिदेव राशियां परिवर्तित करते हैं, वैसे ही उस राशि के परिवर्तन के अंतराल के समय में कई बार नक्षत्र परिवर्तन होता है।
हम्म। हम्म। जी।
इसीलिए हम देखते हैं कि ढैया या साढ़े साती के प्रभाव में चरणबद्ध तरीके से परिवर्तन आता है।
हम्म। जी। हम्म।
उसी ढैया में हमें लाभ भी दे देते हैं, उसी ढैया में हमें हानि भी दे देते हैं।
हम्म।
तो थोड़ा सा लोगों के अंदर भ्रम रहता है और इसी का फायदा कुछ जो लोभी प्रवृत्ति के बैठे हुए हैं, जो सिर्फ रोजगार बना करके बैठे हुए हैं ज्योतिष को, वह इसका प्रयोग करना शुरू कर देते हैं।
हम्म। जी। जी।
तो सामान्यतः समझिए कि राशि जो है वह एक रेंटल प्रॉपर्टी है उस ग्रह की, लेकिन इसी तरीके से वह मूल रूप से अपना मूल बदलता है।
जी। हम्म।
जब वह मूल स्वभाव बदलता है ग्रह, यानी कि नक्षत्र परिवर्तन करता है, तो सबसे बड़े परिवर्तन देखने को मिलते हैं सपना जी।
जी। हम्म। जी। जी, अ, अब बात कर लेते हैं स्वास्थ्य को लेके कि कन्या राशि पर जो है स्वास्थ्य पर क्या कुछ असर पड़ेगा इस शनि के नक्षत्र परिवर्तन से?
देखिए, स्वास्थ्य के लिहाज से अगर बात करें तो पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र का यह गोचर है, यानी कि शनिदेव अपना नक्षत्र परिवर्तन करके शतभिषा नक्षत्र से पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में जा रहे हैं।
हम्म।
ऐसी परिस्थितियों में बुध का यह राशि आती है, दूसरी राशि प्रिय राशि है बुध की, तो ऐसी परिस्थितियों में देखने को मिलेगा कि कन्या राशि के जातकों के लिए 6 अप्रैल से यह गोचर आरंभ होकर के 3 अक्टूबर तक रहेगा और 6 अप्रैल से लेकर के 3 अक्टूबर तक का जो कालखंड है, जो समय अंतराल है, इसमें कन्या राशि के जातकों के लिए थोड़ा सा उठापटक भरा माहौल स्वास्थ्य के कारणों से रहेगा।
हम्म। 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 जी। हम्म। जी।
छोटी मोटी समस्याएं जो हैं बढ़ेंगी और साथ ही साथ यह देखा जाएगा उन लोगों के लिए जो विशेष रूप से ऐसी बीमारियों से परेशान हैं जिनकी वजह से आकस्मिक वजन इत्यादि बढ़ता है या इस प्रकार से कोई दिक्कत है उनको, या फिर वह लोग जो श्वास की बीमारी से परेशान हैं, हृदय रोग संबंधी कोई बीमारी है, उनको थोड़ा सा इस बीच इस कालखंड में संभल कर चलना है और थोड़ा सा बर्ताव भी करना है, उचित बर्ताव जो आपका मेडिकल परामर्श आपने लिया है उसमें जो बर्ताव लिखे गए हैं उसके अनुसार आप बढ़िएगा।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी। जी। जी बिल्कुल, ये तो बात की हमने हेल्थ को लेके, लेकिन हेल्थ के बाद जो आता है सबसे महत्वपूर्ण जो चीज़ है वो है आपका पर्सनल लाइफ, आपका रिलेशन, आपका वैवाहिक जीवन, लव लाइफ, उस पर क्या कुछ असर पड़ेगा शनि के नक्षत्र परिवर्तन से, आचार्य जी से जान लेते हैं।
जी देखिए, पर्सनल लाइफ की बात करें अगर सपना जी, तो पर्सनल लाइफ में <coughs> क्योंकि शनि गुरु का नक्षत्र में जा रहा है, यानी पूर्वा भाद्रपद जो नक्षत्र है सपना जी, वह गुरु का नक्षत्र है और गुरु के नक्षत्र में जाने से एक चीज आप देखेंगे कि इनके वैवाहिक जीवन में अगर आप वैवाहिक जीवन में बंध चुके हैं तो आपके लिए जो अब तक रुकावटें आ रही थी वह दूर होंगी या नोकझोंक जो चल रहा था, जो लड़ाई झगड़े चल रहे थे, उनसे मुक्ति मिल जाएगी।
जी। हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म।
लेकिन अगर आप वैवाहिक बंधन में अभी नहीं जुड़े हुए हैं, लव लाइफ में हैं या फिर वैवाहिक बंधन में जुड़ने की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें रुकावट देंगे।
हम्म।
हाँ, आपके प्रति गलत आकर्षण दे देंगे, यानी कि अगर आप वैवाहिक जीवन में नहीं हैं, अभी आप सिंगल लाइफ में हैं, तो आपके प्रति आए दिन आपको लोग ऑफर करना शुरू कर देंगे, या कह लीजिए कि शायद आप इस चीज़ से परेशान हो जाएं और उनके प्रपोजल को देखते हुए किसी न किसी से एंगेज होने का विचार कर लें, तो थोड़ा सा इस बीच जो है भ्रम की स्थिति बनेगी, रुकावट आएगी वैवाहिक जीवन में बंधने के लिए।
हम्म। जी। हम्म। जी। <laughs> जी। जी।
लेकिन अगर आप वैवाहिक जीवन में हैं तो आपके लिए सुगमता का समय रहेगा, सुगमता का माहौल बनेगा।
यानी कि कन्या राशि वालों को पर्सनल लाइफ में थोड़ा सा संभल के चलना है, आपको भटकना नहीं है।
जी।
अब आते हैं पर्सनल लाइफ के बाद प्रोफेशनल लाइफ पर। जो लोग नौकरी कर रहे हैं, जो लोग अपना बिजनेस चला रहे हैं, या फिर कहें जो स्टूडेंट है, उनके लिए जो है क्या कुछ देखने को मिलेगा बदलाव?
देखिए, प्रोफेशनल लाइफ में अगर बात किया जाए सपना जी, शनि का यह गोचर है और शनि कुंभ राशि में वर्तमान में विराजमान है।
जी। हम्म।
कुंभ राशि में विराजमान होते हुए यहाँ पर यह परिवर्तन कर रहे हैं नक्षत्र का, यानी कि अब यह जो है शनि और राहु दोनों के प्रभाव से, नक्षत्र प्रभाव से मुक्त होकर के गुरु के प्रभाव में जा रहे हैं और गुरु के प्रभाव में जाकर के कुछ चीजें जो हैं वह क्षमता में आएंगी, यानी अब आपकी प्रभाव वृद्धि होगी।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
आपकी जो आप अगर जैसे मीडिया सेक्टर से जुड़े हुए हैं, आप जैसा कार्य कर रहे हैं, या कलात्मक क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, या उन लोगों का जो लोग मार्केटिंग फील्ड में हैं, स्पेशली फीमेल्स जो हैं, जिनको व्यक्तिगत आकर्षण के दम पर लोगों को आकर्षित करके अपने पास बुलाना होता है या फिर अपने कार्य से जोड़ना होता है, ऐसी जगहों पर आकर्षण में प्रबल वृद्धि देखने को मिलेगी इस समय।
हम्म। हम्म। जी। जी।
तो जो नौकरी पेशा लोग हैं, जो कला के क्षेत्र से हैं, मीडिया के क्षेत्र से हैं, या फिर मार्केटिंग के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं विशेष रूप से, या ई कॉमर्स इंडस्ट्रीज के लोग हैं, उनके लिए कहीं ना कहीं यह बड़ा लाभप्रद समय है।
हम्म। हम्म। जी। जी।
और साथ ही साथ नौकरी पेशा में वह लोग जो अब तक नौकरी में अस्थायित्व तो नहीं पाए थे, यानी कि स्टेबिलिटी नहीं पाए थे, रोज कहीं ना कहीं हर दूसरे तीसरे महीने छठे महीने वह परिवर्तन कर रहे थे, उनके जीवन में भी अब अस्थायित्व आना शुरू हो जाएगा।
जी। हम्म। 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 जी।
सपना जी,
जी बिल्कुल, ये बात की हमने प्रोफेशनल लाइफ को लेके। अब आते हैं क्योंकि शनि देव जो है न्याय के देवता कहे जाते हैं और ऐसे में अगर आप लंबे वक्त से कोर्ट कचहरी के चक्कर काट रहे हैं, आप परेशान हो गए हैं, थक गए हैं, लेकिन क्या इस बार आपको शनिदेव कुछ अच्छा देने वाले हैं या फिर आपको फिर से भटकना पड़ सकता है? आचार्य
देखिए, न्यायिक क्षेत्र के लिए कन्या राशि के जातकों के लिए सपना जी, अगर कहीं से भी अहंकार में आकर के आपने लड़ाई झगड़ा किया है और वहां पर आपके अगेंस्ट कोई विवाद जन्म लिया है, कानूनी रूप जन्म लिया है, तो आपकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन इसके अन्यत्र कहीं आपको गलत फंसाया गया है या फिर कहीं पुश्तैनी प्रॉपर्टी का यानी कि पेरेंटल प्रॉपर्टी का डिस्प्यूट इत्यादि था, तो वहां पर विजयश्री आपको मिलती हुई दिखाई दे रही है।
हम्म। जी। हम्म। जी बिल्कुल, तो आचार्य जी हमने हेल्थ को लेके, पर्सनल प्रोफेशनल को लेके और न्यायिक दृष्टि से भी बात कर ली है। अब आते हैं आखिरी में जाने से पहले अचूक उपाय पर। आप क्या कुछ हमारे दर्शकों को बताएंगे उपाय?
देखिए, अचूक उपाय में अद्भुत चमत्कारी उपाय है।
हम्म।
कन्या राशि वालों के लिए अक्सर देखा गया है सपना जी, कमाते तो हैं, ये बचत बहुत रेयर कर पाते हैं और अति खर्चीले स्वभाव के होते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तो ऐसी स्थितियों में, क्योंकि कमाना तो हर कोई कमा सकता है, लेकिन बचत करना और भविष्य को लेकर के प्लानिंग करना यह बहुत कम लोग कर पाते हैं।
<laughs> जी। जी। हम्म। कम लोग।
तो अगर आपके साथ भी खर्च पर नियंत्रण नहीं हो रहा है, कमाई खूब है लेकिन महीने के लास्ट आते आते जेब खाली हो जाती है, तो करिए ये उपाय।
हम्म। जी। जी।
क्या करना है आपको?
शहद रख लेना है, पीपल का पत्ता पहले लेना है आपको, और पीपल का पत्ता कभी हाथ से नहीं तोड़ा जाता है, कोशिश करिए नीचे गिरा हुआ रहे वह उठा लें। हरा पत्ता लीजिए थोड़ा सा और उस पर थोड़ी सी शहद रखिए। शहद रख करके शहद पर ही कपूर जलाइए। कपूर जला करके कहीं भी उसको रख दीजिए, जरूरी नहीं है कि आप कहीं बाहर जाएं या घर में भी यह प्रयोग कर सकते हैं।
जी। हम्म। जी।
पीपल के पत्ते पर रख करके शहद और कपूर, कपूर जला दीजिए और जब तक कपूर जले वहां पर बैठ करके ओम शम शनैश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करिए, या फिर आप ओम नमो भगवते रुद्राय नमः इस मंत्र का जाप करिए।
जी। जी। हम्म।
दोनों मंत्र आप कर सकते हैं।
जी।
अगर आप इस मंत्र का जाप करते हैं तो व्यर्थ के खर्चे, मानसिक तनाव या कई बार स्वास्थ्य पीड़ा कुछ मिल रही है तो वहां से भी आपको मुक्ति मिलेगी।
हम्म। हम्म। जी।
सपना जी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आचार्य जी आपका, आपने हमारे दर्शकों को बहुत अच्छी तरीके से समझाया। उम्मीद करती हूँ कि दर्शकों को ये वीडियो पसंद आई हो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। अभी के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।